स्वागत है भाइयों Jatin Singh की एक और नई वीडियो में। तो भाई गाड़ी के अंदर चल के आपसे सबसे पहले बात कर लेता हूँ मैं, जो कि ऐसा कुछ भाई गाड़ी का इंटीरियर है। भाई ये क्या चीज़ रखी हुई है इसके अंदर, भाई ये क्या रखा हुआ है? तो भाई मैं आपको बताता हूँ इसमें ये क्यों रखा हुआ है मैंने और मेन इसका रखने का रीज़न क्या और क्यों मैंने रखा हुआ है। तो भाई वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। और बाकी भाई इस वीडियो में भाई मेनली मैं बताने वाला हूँ जो मैंने Nexa के थ्रू भाई एक्सेसरीज वगैरह ली थी ना, तो उनका एक साल बाद कैसा रिव्यू रहा और कैसा उनका सिस्टम है, कैसी वो परफॉर्मेंस है इनकी वगैरह वगैरह। तो इस वीडियो में भाई वही सब देखेंगे। बाकी मैं आज की आपको तारीख बताऊं तो अभी तो बंद है ना, बाकी आज की तारीख है भाई दो सितंबर दो हज़ार तेईस। और जब गाड़ी ली थी तब थी भाई डेट बाईस आठ दो हज़ार बाईस। यहाँ से थोड़ा उल्टा दिखाई दे रहा है ना आपको। बाकी तो भाई ये सारा सिस्टम है। एंड सबसे पहले भाई बात कर लेता हूँ इसकी मैट्स की। मैट्स पर भाई मैंने ये तिरपाल जैसा क्यों रखा हुआ है और यहाँ पर thank you जैसे, चलो सर्विस वगैरह करवाई थी तो उन्होंने रख दिया था। एंड ये मैट्स के ऊपर तिरपाल क्यों रखा हुआ है मैंने, तो इसका भाई मेन रीज़न मैं आपको बताऊँ ना, तो इनका मेन रीज़न भाई ये है कि ये मिट्टी अंदर अपने अपने ऊपर ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं ना, तो इसलिए भाई मैंने इनके ऊपर ये मैट्स वगैरह रखी हुई है। क्योंकि अगर मैं इनके ऊपर ये ना रखूँ ना तो सारी मिट्टी यार ऐसे बॉडी के साथ टच हो जाती है, जिसको फिर बाद में निकालना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। एंड ये तो चलो यार Nexa वालों ने मेरे को दे दिया यार, मेरे को उस टाइम इतनी नॉलेज नहीं थी ना कि मैट्स का कैसा सिस्टम होता है, ना ही मेरे को उस टाइम इतना पता था कि टू डी मैट्स क्या होती हैं और three D seven D mats का मेरे को भाई कुछ भी आइडिया आइडिया नहीं था। मैं बस ऐसे नुबड़ों की तरह गाड़ी लेने चले गए थे हम, बाकी तो हमें कोई नॉलेज नहीं थी कि गाड़ी में एक्सेस वगैरह क्या होती है। नॉर्मल हमें ऐसा पता होता था कि गाड़ी में सीट कवर होते हैं, बट मैट की मैट्स की भाई मेरे को उतनी नॉलेज वगैरह नहीं थी। तो भाई यहाँ पर पीछे भी देखो भाई, पीछे मैंने यहाँ पर गत्ता वगैरह ऐसा रखा हुआ है ना, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये है भाई पूरी मैट्स जो कि ऐसी कुछ है भाई। इनका अगर मैं सिस्टम बताऊँ ना तो ये ऐसी प्लेन है ना, जो कि यार थोड़ा इससे मिट्टी वगैरह पैरों से दूर वगैरह निकलती है तो सारी ऐसे बॉडी के साथ टच हो जाती है, जिसको बाद में यार निकालना थोड़ी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है। वैसे वैक्यूम क्लीनर से थोड़ा हो जाता है, बट यार घर में आपको पता है गाँव देहात में यार वैक्यूम क्लीनर कहाँ से लाऊंगा मैं, और इतने इतना बजट भी नहीं है मेरा कि मैं यहाँ पर वैक्यूम क्लीनर वगैरह परचेज कर पाऊँ। बाकी यहाँ पर देख सकते हो भाई, अगर आप ऐसे आलसी बंदे हो ना जिनको ऐसे सफाई करने में थोड़ी सी दिक्कत वगैरह होती है, तब तो भाई ये मैट्स आपके लिए बिल्कुल भी नहीं बनी है। बट उस टाइम यार Nexa वालों का मेरे को पता भी नहीं था इतना कि इन मैट्स का सी क्या सीन होता है और कैसे कैसी मैट्स मेरे को लेनी चाहिए, थ्री डी सेवन डी वगैरह क्या होती। तो नॉर्मली उन्होंने मेरे को ये मैट्स दे दी, जिनका मैं रिव्यू बताऊँ ना एक साल बाद तो महा बेकार है भाई। इनके ऊपर भाई मैं ऐसा गत्ता जैसा लगा के रखता हूँ। वहाँ पर आगे भी आप देख सकते हो मैंने ब्रेक पैड्स और क्लच पैडल के ऊपर भी भाई यहाँ पर रखा हुआ है ऐसे गत्ता जैसा, जिससे मिट्टी ऐसा है कि इनके ऊपर सारी उजलती है। मैं परली साइड आपको चल के बता देता हूँ कि इसका क्या सीन है। बाकी मैं बूट में बात करूँ तो बूट में यार थोड़ी सी अच्छी मैट्स इन्होंने दे रखी है, जो कि ऐसी बकेट टाइप मैट है ना, ये काफ़ी बढ़िया है। ये देख सकते हो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। और इसमें भाई मेरे को कोई भी आज तक शिकायत वगैरह नहीं हुई, क्योंकि मिट्टी सारी होती है जो धूल वगैरह होती है ना, जो कि ऐसे सामान वगैरह रखते हो आप तो इनसे तो सारी यहीं पर स्टोर हो जाती है, ज़्यादा बाहर नहीं उछलती है ना वो। तो ये काफ़ी बेटर चीज़ लगी। बट आगे चल के आपको बताता हूँ मैं ड्राइवर सीट का।
जो कि ये है भाई सारा सिस्टम, ये देख सकते हो भाई। यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत तो होती है यार मेरे को, क्योंकि अगर जब साफ वगैरह करनी हो ना तो यहाँ से भी कई बार आप पैर यहाँ पर भी चला जाता है। और यहाँ पर तो भाई मेनली मैंने रखा हुआ है, पर इसमें मेरे को एक दिक्कत आ रही है कि जब जब मैंने यहाँ पर गत्ता जैसा रखा हुआ है ना तो इससे यार थोड़ा दबाने में ना, इसको एक्सीलेटर को दबाने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है यार, क्योंकि पूरा अंदर जाके प्रेस नहीं हो पा रहा है, यहाँ पर अड़ रहा है थोड़ा सा ना ये। बाकी ये क्लच पैडल देखोगे और ये ब्रेक पैड देखोगे तो ये बढ़िया वर्क कर रहे हैं, बट इसका एक्सीलेटर का थोड़ा सा दिक्कत लग रही है मेरे को। मेरे को जब मैं ड्राइविंग वगैरह करता हूँ तब तो भाई मेरे को ये हटाने पड़ते हैं, एंड जो सारी मिट्टी होती है फिर इससे वजह ऐसा तो है कि सारी मिट्टी यहीं पर स्टोर हो जाती है, थोड़ी ज़्यादा मेरे को दिक्कत नहीं होती है। एंड आगे ये तो चलो हो गया मैट्स की बात, मैट्स की मेरे को तो नॉलेज नहीं थी। एंड अब भाई मैं बात कर लेता हूँ मेरे को Nexa से और क्या क्या मिला था और फ्री में। ये तो चलो हमने पैसे देकर ही करा था इसका, ये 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 तो क्या इन्होंने फ्री में देना। बाकी भाई मूर्ति वगैरह, मूर्ति का बताओ ना तो ये भाई मेरे को खुद ही परचेज करनी पड़ेगी, करनी पड़ी थी। इसकी भाई मैं एक स्टोरी आपको बताता हूँ। उसी उस दिन जिस दिन भाई हमने डिलीवरी ली थी ना Nexa वालों से अपनी ignis की, तो उसी दिन भाई उनके उनसे एक बलेनो की भी डिलीवरी हो रही थी। तो उनका जो ऐसे कैरी बैग जैसा होता है ना जिसमें Nexa ऊपर लिखा होता है, तो उसमें भाई मैंने गलती से उन बलेनो वालों का बैग उठा लिया था। दोनों बैग साथ में रखे हुए थे ना अंदर, जहाँ पर वो फॉर्म वगैरह करते हैं तो वहाँ पर दोनों बैग साथ में रखे हुए थे, तो मैंने उन बलेनो वालों का उठा लिया था। तो उसमें भाई मैंने देखा तो उसमें मूर्ति भी रखी हुई थी यार गणेश जी की। बाकी मेरे बैग में तो भाई मूर्ति वगैरह कुछ नहीं, कुछ भी नहीं रखी हुई थी। पता नहीं यार गाड़ियों में इतना भेदभाव क्यों करते हैं Nexa वाले। अगर आप थोड़ी प्रीमियम गाड़ी ले लो उनकी बलेनो वगैरह ले रहे हो तब तो भाई आपको मूर्ति वगैरह देते हैं, बट अगर आप ऐसी ignis वगैरह ले रहे हो, थोड़ी सस्ती गाड़ी ले रहे हो तो थोड़ा करते हैं यार आपके साथ थोड़ा भेदभाव तो करते हैं हर कंपनी वाले। जितनी आप प्रीमियम लोगे तो लोग गाड़ी लोगे तो उतनी आपको प्रीमियम सर्विस देंगे। बट यार ऐसा नहीं करना चाहिए ना, क्योंकि एक बंदा एक बंदा गाड़ी ले रहा है, पैसे खर्च रहा है, तो उसको उस हिसाब से सर्विस देनी चाहिए ना। सब कस्टमर तो भाई सबके लिए सेम ही होते हैं, बट मारुति वाले थोड़ा करते हैं यार इस चीज़ में भेदभाव। बाकी डीलर टू डीलर भाई ये चीज़ वेरी करता है। ये डीलर की बात करूँ मैं जो हमीरपुर में है ना Nexa वाला, उस डीलर की बात कर रहा हूँ, टिक्कर में जो आता है Nexa के थ्रू आता है, जो टिक्कर में Nexa हमीरपुर नाम से है एक इनका शोरूम वगैरह, तो उसमें उसकी उसकी बात बता रहा हूँ। बाकी बाकी भाई डीलर टू डीलर वेरी कर सकता है बात। बाकी मेनली तो डीलर होते हैं जो कि मेनली इनके क्या सिस्टम रहता है। एंड बाकी तो भाई गाड़ी आप देख सकते हो, गाड़ी तो भाई मैंने पूरी मेंटेन करके रखी है गाड़ी में भाई। वैसे मैं धूल ज़्यादा दिन टिकने नहीं देता हूँ, जैसे कि आप पीछे भी देख सकते हो और इस साइड भी देख सकते हो कि गाड़ी साफ ही है पूरी। एंड इसका तो भाई सिस्टम बताऊँ तो ऐसे ही है कुछ। बाकी चलो गणेश जी की मूर्ति ऐसे कोई चक्कर नहीं है भाई, भगवान जी हैं ऐसे आराम से, इनको कुछ नहीं, खुद भी परचेज करे, ज़्यादा कोई मेजर इशू नहीं है। बट मेरे बोलने का तात्पर्य है कि थोड़ा भेदभाव नहीं करना चाहिए ना इनको। बाकी ये ये मेरे बोलने का तात्पर्य, बाकी चलो उनकी मर्जी है, वो जो करते हैं वो उनकी मर्जी है, वो कुछ भी कर सकते हैं भाई। अब भाई अगली चीज़ के बारे में बात कर लेता हूँ जो कि भाई गाड़ी के सीट कवर है। ये भी भाई मैंने Nexa के थ्रू लगवाए थे। जब मैंने उनसे गाड़ी गाड़ी की डिलीवरी वगैरह ली थी ना हमने, तब पापा ने बोल दिया था कि लगवा लो यार, क्यों ऐसे बाद में झंझट रखना है। एक्चुअली भाई सही नहीं है कि हम हमको ना थोड़ा आफ्टर मार्केट काम काम करवाना उतना सेटिस्फाई नहीं लगता है, क्योंकि जो आफ्टर मार्केट होते हैं वो उनका थोड़ा डुप्लीकेट माल भी देते हैं ना, तो इसलिए थोड़ा मेरे को लगा कि इसलिए ले लेते हैं भाई, क्या क्यों ऐसे फालतू में करना। बाकी इन सीट का मैं सिस्टम बताऊँ ना तो सीट्स तो भाई काफ़ी बढ़िया है। आज तक तो भाई इनकी परफॉर्मेंस काफ़ी बड़ी लगे। ऐसे नॉर्मली मैं बताऊँ तो इसमें फैब्रिक की सीट आती है ना, बट इसमें लेदर का आप कवर देख रहे हो, लेदर का इसमें कवर लगा हुआ है, जो कि इसकी परफॉर्मेंस बताऊँ तो काफ़ी बढ़िया अब तक भाई काफ़ी बढ़िया चले हुए हैं। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो तो पीछे भी ठीक है, रिंकल्स वगैरह कम ही आते हैं, पर ऐसे ऐसे आप करोगे तब तो रिंकल्स आ जाएंगे, बट ऐसे देख सकते हो फिट एंड फिनिश काफ़ी बढ़िया है, बड़ी तरीके से फिट हो जाते हैं। एंड यही है भाई इनका तो ठीक है, काफ़ी बढ़िया लगे मेरे को इनका सिस्टम भी। अगर आपको ले रहे हैं Nexa के थ्रू तो ले लो भाई, क्यों यार फिर ऐसे करना। बाकी यार अगर आपके आफ्टर मार्केट आपको ज़्यादा आपकी पहचान है और आप बाहर आफ्टर मार्केट थोड़ा आपको ज़्यादा बंदे जानते हैं, आपको नॉलेज है इस चीज़ की कहाँ पर ये मिलता है सामान वगैरह, तो आपको बाहर से जोर से लगवा लेना चाहिए। बट अगर आपको नहीं है पता तो आपको Nexa से लगवा लो, क्यों फिर बाद में ऐसे सिरदर्दी नहीं चाहिए तो आपको Nexa के Nexa से ही लगवा लेने चाहिए। एंड मैट्स का मैट्स का है भाई थोड़ा सा इशू, बाकी तो सीट कवर देखो, सीट पर कवर भाई वैसे सेटिस्फाई हूँ अब तक, बट इसमें ये देख सकते हैं नॉर्मली यहाँ पर छेद वगैरह दिए गए हैं ना, जिनसे एयर पास हो जाती है, जिससे थोड़ा अंदर वेंटिलेशन ठीक रहता है और गर्मी वगैरह अंदर नहीं पड़ती है ना। जैसे यहाँ पर देख सकते हो बॉडी के साथ नीचे गर्मी पड़ती है तो ये ठीक रहता है, काफ़ी बढ़िया, काफ़ी ठीक है, बढ़िया। एंड ज़्यादा मेरे को इनकी मेजर प्रॉब्लम लगती नहीं कि बहुत ही मेजर प्रॉब्लम है, बाकी ठीक है सीट कवर से अब तक तो भाई फुल्ली सेटिस्फाई हूँ। एंड मैट्स का है थोड़ा सा इशू, बाकी तो भाई ठीक है सारा सिस्टम। तो भाई अगली चीज़ की बात करूँ तो अगली चीज़ है भाई इस गाड़ी का बैक कैमरा, जो कि ये जेटा वाला वेरिएंट है ना, तो इसमें बैक कैमरा नहीं आता है भाई। इस बैक कैमरे के लिए भाई आपको आफ्टर मार्केट ही बैक कैमरा लगवाना पड़ेगा, इसमें इनबिल्ट तो आता नहीं है। इंफोटेनमेंट सिस्टम तो भाई सेम अल्फा वाला ही है, बट इसमें आप कैमरा देखोगे तो कैमरा तो भाई आपको बाहर से ही परचेज करना पड़ेगा। एंड ऐसा कुछ भाई इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम है जो कि अल्फा वगैरह और जेट वगैरह देखोगे तो सभी में सेम ही आता है। एंड बैक कैमरा का भाई मैं सबसे पहले सिस्टम बता देता हूँ बैक कैमरा का क्या सीन है, जो कि ये लगा दिया मैंने इसका गियर, और देख सकते हो भाई बैक कैमरा कितना धुंधला है यार, उतना बेकार ही है। वैसे मैं बैक कैमरे का तो यूज़ कम ही करता हूँ, बट उस टाइम स्टार्टिंग में गाड़ी सीखा था ना मैं, जब मैंने ignis ली थी तो उससे पहले एक दो महीने पहले मैंने गाड़ी सीखी थी, तो यहाँ पर तो मैं बैक कैमरे के सहारे बहुत ही कम यूज़ करता हूँ। तो मेनली तो हमारे यहाँ अल्टो वगैरह में गाड़ी सिखाते हैं, अगर आपके यहाँ कुछ बड़ी गाड़ी में सिखाते हो तो वो बात अलग है, बट नॉर्मली हमारे यहाँ इन अल्टो वगैरह में गाड़ी सिखाते हैं तो इनमें कैमरा वगैरह तो होता नहीं है। बाकी यहाँ पर मैं मेनली इन मिरर के सहारे भाई गाड़ी बैक ज़्यादा करता हूँ, जो कि ये साइड साइड मिरर और ये सेंटर मिरर है, तो इनके हिसाब से भाई मैं गाड़ी बैक करना प्रेफर करता हूँ। एंड पीछे बैक कैमरे की क्वालिटी तो भाई बेकार ही है। एंड पीछे चल के आपको बैक कैमरा एक बारी बता देता हूँ मैं पीछे बैक कैमरे का क्या सीन है। बाकी ये है भाई आपका बैक कैमरा, जो कि ऐसा कुछ है भाई। इसकी थोड़ी प्लेसमेंट है, आपको पता ही है कैसी बेकार सी है, और इसके जो वो क्या बोलते हैं उसको, जो अडेप्टिव क्रूज लाइन होती है जो कि पीछे हैंडल की साइड मुड़ती है, वो मुड़ती तो नहीं है, एक जगह फिक्स है, बट उनकी आप देखो डायरेक्शन वगैरह तो डायरेक्शन वगैरह भी काफ़ी गलत है, जो कि मैं ऐसे आपको चल कर बताता हूँ। जो कि ये चीज़ भाई देखो, ये क्रूज लाइन है ना, ये किस तरफ जा रही है, तो इसलिए ऐसा है थोड़ा जब इनको आप बैक कैमरा लगवा रहे हो तो थोड़ा ठीक ढंग से लगवाओ ना, अगर ठीक ढंग से लगाना चाहिए Nexa वालों को। बाकी तो आपको भी नहीं होगा इतना पता, जब जैसे कि मैं था नुबड़ों की तरह वहाँ गया था, मेरे को भी इतनी गाड़ी की नॉलेज नहीं थी, तब तो भाई ये दिक्कत होती है। बट चलो कोई नहीं, ठीक है। बाकी कैमरे का तो उतना यूज़ है नहीं है मेरे पास, बाकी मैं मिरर के सहारा ज़्यादा गाड़ी बैक करता हूँ, इसलिए ठीक है, बड़े कैमरे की मेरे को उतनी नीड पड़ती नहीं बट उस टाइम था कि, उस टाइम था ट्रेंड भी था, ऐसा समझ लो कि कैमरे का थोड़ा नई गाड़ी थी तो लगता है कि थोड़ा काफ़ी प्रीमियम फीचर लगता है कि भाई नहीं भाई गाड़ी में कैमरा आता है। अभी भाई गाँव गाँव देहात में ना, जैसे मैं अपने लोकल में किसी बंदे को बिठा लेता हूँ गाड़ी में तो ऐसे जो बूढ़े बूढ़े होते हैं, बूढ़े बड़े होते हैं तो भी वो भी भाई जब क्या बैक कैमरा देखते तो भाई बोलते हैं, नहीं भाई बैक कैमरा भाई, कैमरा है भाई गाड़ी में। थोड़ी लगती है कि नहीं भाई, थोड़ी प्रीमियम नेस वाली फील तो है। बाकी आजकल तो भाई बैक कैमरा सभी गाड़ियों में कॉमन ही हो गया है। एंड यही कुछ सीन है भाई, बाकी ठीक है। एंड इसका मैं अगर आगे और आपको बताऊँ ना तो यहाँ सीट के कवर, सीट कवर तो ठीक है ना, बाकी यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर धूल वगैरह जम जाती है, जो कि ये वाला हिस्सा है ना, यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर धूल वगैरह बहुत जल्दी ये पकड़ लेता है, बट इसमें से धूल निकालना भी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड रहता है। बट यहाँ से आप देख सकते हो यहाँ पर इसकी स्टिचिंग वगैरह भी निकलना स्टार्ट हो गई है भाई, मैंने अभी देखा जस्ट, ये देख सकते हो इसकी जो स्टिचिंग वगैरह निकलना स्टार्ट हो गई है। बट यहाँ पर अगर कोई चिप्स वगैरह फंस जाते हैं तो उनको निकालना काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड रहता है और वो छूटते भी आसानी से नहीं है। बाकी एजेंसी वालों ने साफ़ करके दी थी जब मैंने गाड़ी की तीसरी सर्विस करवाई थी ना, एंड तब तो भाई गाड़ी को बढ़िया साफ़ करके दे देते हैं। एंड और मैं ये जो हैंडल के ऊपर जो रैप जैसा होता है ना, ये भी भाई मैंने Nexa से लगवाया था। बाकी मैं इसका सिस्टम बताऊँ तो यहाँ पर देख सकते हो ये स्टिचिंग वगैरह बढ़िया करके दे देते हैं। ये वाली चीज़ की बात कर रहा हूँ जो कि यहाँ पर स्टिचिंग वगैरह यहाँ पर ऐसे धागे वगैरह दे देते हैं जो कि काफ़ी बढ़िया इनकी इसकी परफॉर्मेंस है। मैं मेनली मैं अगर मैं ignis में स्टेयरिंग बताऊँ थोड़ा सा पतला वगैरह पतला सा आता है ना, तो उसमें थोड़ा पकड़ने में उतना कंफर्टेबल नहीं रहता है जो स्टिचिंग को बिना ऐसे रैप के हो तो थोड़ा लगता है मेरे को कि पतला सा, तो उससे ग्रिप वगैरह अच्छी नहीं बनती थी, बस ऐसे इससे थोड़ा ग्रिप अच्छी बन गई है हैंडल के ऊपर और काफ़ी बढ़िया सिस्टम रह जाता है इसका। बाकी मैं एवरेज का बताऊँ ना तो एवरेज अभी कितना दे रही है, एवरेज सतारह पॉइंट चार की, जो कि ठीक है भाई ऐसे रोडों के हिसाब से अपने लोकल में तो रोड्स आपको पता ही है कितने बेकार हैं। एंड इसका ठीक है भाई बढ़िया। एंड कुछ बंदे भाई यहाँ पर ब्लैक शर्ट जैसा लगवा लेते हैं, जो कि मैंने आज तक कभी लगवाया नहीं, एक साल हो गया मेरे को गाड़ी के लिए वो लिए हुए, तो मेरे को ऐसी नीड लगी नहीं कि मैं इसमें ब्लैक शर्ट वगैरह लगवाऊँ। तो ठीक है भाई गाड़ी बढ़िया चल रही है। एंड अगर आपको ऐसे ज़रूरत है तो इसकी आप सनवाइज़र की ऐसे ले सकते हो, इसकी यूज़ जो कि काफ़ी प्रैक्टिकल यूज़ में आता है, बट इसका भी यूज़ मैंने आज तक कभी करा नहीं है। और यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर पन्नी वगैरह भी अभी तक चढ़ी हुई है ये चीज़ भाई। अभी तो भाई मेरे को यही चीज़ें याद आ रही हैं जो कि मेरे को लग रहा है। बाकी अगर मैं कुछ भूल रहा हूँ तो मेरे को लग रहा है मैं कुछ भूल रहा हूँ, बट मेरे को पता नहीं है मैं क्या भूल रहा हूँ। वैसे नोट तो मैंने सारी कर ही दी हैं, बाकी अगर कुछ याद आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। ऐसे कमेंट सेक्शन में आप मेरे को मैसेज वगैरह कर देना तो मैं वहाँ पर आपको बता दूंगा। अगर आपको सेपरेट वीडियो चाहिए तो वो भी आप बता देना। बाकी मैं कुछ भूल रहा हूँ बट मेरे को वो याद नहीं आ रही। यहाँ एक चीज़ की मेरे को याद आई जो कि ये रेन वाइजर मैंने लगवाए हैं ना, जो कि मैंने Nexa के थ्रू लगवाए थे। चलो इनका भी सिस्टम काफ़ी बढ़िया है। और वो मेरे को बोल रहे थे कि आप इसके साइड में क्रोम जैसा लगवा लो, जो कि यहाँ पर क्रोम जैसा लगा देते हैं ना, वो बोल रहे थे मेरे को लगाने के लिए, बट मैंने लगवाया नहीं यार, क्योंकि क्रोम मेरे को उतना पसंद नहीं है पर्सनली गाड़ी के ऊपर लगवाना, जो कि यहाँ पर बंदे लगवा लेते हैं। इसके लिए भाई वो बोल रहे थे, बट मैंने लगवाया नहीं क्रोम वगैरह। एंड वो साइड ग्लाइडिंग की भी लिए भी बोल रहे थे कि आप साइड में ग्लाइडिंग वगैरह लगा लो, जो कि यहाँ पर लगती है, जो कि मेरे को उतना Worth It नहीं लगा। बाकी ठीक है, बढ़िया। एंड इन्होंने ये डोर गार्ड भी दिए थे, जो कि पता नहीं पचास का एक था या सौ का एक था आई थिंक, मेरे को इतनी नॉलेज है, बाकी याद नहीं रही है मेरे को कितने का पड़ा। एंड कुछ और भी चूटर मूटर चीज़ें हैं जिनकी मेरे को अभी याद नहीं आ रही है, बाकी याद आएगी तो मैं आपको बता दूंगा। चलो ठीक है भाई, गाड़ी सब तक तो भाई फुल्ली सेटिस्फाई हूँ। एंड गाड़ी के ऊपर भाई मैंने अभी फालतू तो कोई खर्चा करा नहीं है, बट जैसे जैसे भाई अर्निंग वगैरह स्टार्ट कर दूंगा तो वैसे गाड़ी इस गाड़ी पर थोड़ा खर्चा करना स्टार्ट कर दूंगा। वैसे अभी रिसेंटली मैं बताऊं तो अभी यूट्यूब से वगैरह मैं कुछ भी अर्न वगैरह नहीं करता हूं। बाकी तो यही है कि मैं मौज के लिए वीडियो वगैरह डाल देता हूं कि ठीक है यार, मेरे को अच्छा लगता है कि वीडियो आपके, आपके साथ शेयर कर रहा हूँ और किसी कोई बंदा मेरी वजह से इन्फॉर्म हो रहा है, जिसको नॉलेज हो रही है ignis के बारे में, तो काफ़ी अच्छा लगता है सुन के। अब आप कमेंट वगैरह कर देते हो ना कि हमको ऐसा लग रहा है, ऐसा सीन है, तो काफ़ी अच्छा लगता है अगर आप कमेंट वगैरह करते हो। एंड uh, अगर भाई आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो और आप ignis से रिलेटेड और भी कंटेंट देखना चाहते हो तो भाई आप मेरे चैनल को ज़रूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर सकते हो। और ये थी भाई वीडियो, उम्मीद करता हूँ भाई आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you so much, tata bye bye, good night.